हाय गाइस, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel पे। और इस वीडियो में ना मैं आपको बताऊंगा किस तरह से आप realme के प्राइवेट सेफ का जो है पासवर्ड ब्रेक कर सकते हैं with the help of security question. तो अब आप में से बहुत सारे लोग बोलेंगे मुझे तो सिक्योरिटी क्वेश्चन याद नहीं है, तो मैं किस तरह से ब्रेक कर सकता हूँ। तो अगर आपको सिक्योरिटी क्वेश्चन याद नहीं है तो इस टॉपिक पे मैं एक और वीडियो बनाऊंगा जिसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी। तो आप उसको देख के बिना सिक्योरिटी क्वेश्चन के आप जो है अपने प्राइवेट सेफ का जो है लॉक ब्रेक कर सकते हैं। पर इस वीडियो में ना हम यही जानेंगे किस तरह से आप सिक्योरिटी क्वेश्चन के थ्रू प्राइवेट सेफ का लॉक तोड़ें। पर अगर आपको सिक्योरिटी क्वेश्चन याद नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है, आप उस वीडियो को देख सकते हैं जिसमें मैंने आपको बताया है किस तरह से आप बिना सिक्योरिटी क्वेश्चन के प्राइवेट सेफ का जो है लॉक तोड़ सकते हैं। तो चलिए जान लेते हैं।
तो गाइस हम आ चुके हैं मोबाइल के फाइल मैनेजर के प्राइवेट सेफ फोल्डर के पास। तो आज हम जानेंगे किस तरह से हम इसका जो है लॉक ब्रेक कर सकते हैं with the help of security question. तो अभी ना आपको क्या करना है, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ना आपको यहाँ पे इसे ओपन कर लेना है और ये रहा हमारा प्राइवेट सेफ। तो मुझे इसका जो है पासवर्ड बिल्कुल भी याद नहीं है क्या पासवर्ड है, तो मैं यहाँ पे अगर गलत गलत डालूंगा तो आपको क्या करना है, आप यहाँ पे आपको गलत डालना है। जैसे आप गलत डालेंगे तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा फॉरगेट पासवर्ड, तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको नीचे से एक पॉपअप दिखेगा और आपको कुछ इस तरह का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो आपको क्या करना है, रीसेट फ्रॉम सिक्योरिटी क्वेश्चन पे आपको क्लिक करना है। रीसेट फ्रॉम सिक्योरिटी क्वेश्चन पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपसे कुछ इस तरह का जो है विंडो ओपन होगी। तो यहाँ पे enter the answer of the security to the question, यहाँ पे enter the answer to the question below. तो यहाँ पे फॉर्मर टीचर नेम यहाँ पे लिखा हुआ है। तो आपने ना जो भी टीचर नेम यहाँ पे, मतलब जो भी आपने सिक्योरिटी क्वेश्चन ऐड किया है वो अगर आपको याद है उसको आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। तो गाइस अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं और आपको सिक्योरिटी क्वेश्चन याद नहीं है, अगर आप बिना सिक्योरिटी क्वेश्चन के इस लॉक को ब्रेक करना चाहते हैं तो इसके लिए डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो है, आप इस वीडियो को देख सकते हैं जिससे आपको पता चल जाएगा किस तरह से आप बिना सिक्योरिटी क्वेश्चन के प्राइवेट सेव का जो है पासवर्ड ब्रेक कर सकते हैं। तो चलिए आप जान लेते हैं, अगर आपको याद है तो आपको डाल देना है, तो मैं डाल देता हूँ, मुझे याद है। उसके बाद आपको क्या करना है, कंफर्म पे क्लिक करना है। जैसे आप कंफर्म पे क्लिक करेंगे तो आपका जो लॉक है वो ब्रेक हो जाएगा। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा लॉक जो है ब्रेक हो चुका है। अब यहाँ पे न्यू लॉक सेट करने के लिए बोला जा रहा है। तो यहाँ पे ना हमें न्यू लॉक जो है सेट करना होगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है, अगर आप यहाँ पे पिन डालना चाहते हैं तो आप पिन डाल सकते हैं। अगर आपको कोई पैटर्न या पासवर्ड डालना है तो इसके लिए आपको use a different password type पे क्लिक करना है। नीचे आपको ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे मुझे पैटर्न पसंद है तो मैं पैटर्न में सेलेक्ट कर लेता हूँ, आपको जो भी पसंद है वो आप सेट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे ना मैं सेट कर देता हूँ।
और उसके बाद आपको कंफर्म कर देना है। जैसे आप ये कर देंगे तो आपका जो लॉक है वो सेट हो जाएगा। तो अब हमने ना जो भी अभी रिसेंट में जो पासवर्ड सेट किया था वही अब हमारा पासवर्ड सेट हो चुका है। तो अब हम इसे ओपन करेंगे, प्राइवेट सेव पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे ना मैंने क्या डाला था उसे मैं डाल देता हूँ जो अभी मैंने सेट किया। तो देख सकते हैं ये ओपन हो चुका है, इसके अंदर मेरी दो फोटो है। तो कुछ इस तरह से जो है आप अपने पासवर्ड को ब्रेक कर सकते हैं with the help of security question. तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने ना अपना पासवर्ड रिकवर कर लिया है। तो अगर आपको सिक्योरिटी क्वेश्चन याद है तो कुछ इस तरह से जो है आप रीसेट कर सकते हैं इसके पासवर्ड को। तो आई होप आपको ये जो वीडियो है वो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इस चैनल पे अगर आप पहली बार आए हुए हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए।